हेलो एवरिवन वेलकम बैक टो अनाधर वीडियो तो आज सेट अप थोड़ा अलग है अभी ग्रिन स्क्रीन के सामने मना रहा हूँ वीडियो इसके सामने में नॉर्मेली मेरा जो दूसरा चैनल है उसके रिलेटेड वीडियो शूट करता हूँ यहाँ पे ऐसा नहीं रहता है तो आज कुछ एक टॉपिक में शेर करूंगा आप लोग के साथ जो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगा और चाहे हम लोग न्यू है बिगिनर है या फिर हम लोग मतलब बहुत ज्यादा स्केलिंग कर रहें ड्रॉप शिपिंग में यह जो प्रॉब्लेम है जो मैंने अभी मेरा एक केंपेंग चल रहा था कुछ दिन पहले जिसमें मेरा कभी 10,000 का सेल आ गया था तो अभी उसी का जो शिपिंग प्रॉसेस है वो चल रहा है तो उसी के टाइम मैंने यह जिस फेज किया तो क्या हुआ अभी आज से मान लीजे दो दिन पहले मैं देख रहा था कितने order मेरे ship होगे कितने order ship होना बाकी है तो मैंने देखा कि तीन order ऐसे है कि उसका time चला गया है shipping का जो एक expected date था वो चला गया है लेकिन वो ship नहीं हुआ तो पहले तो मुझे लगा कि शायद customer ने accept नहीं किया तो उन्हाने क्या क्या मतलब return हो गया return to origin हो गया तो मैंने क्य क्या किया जाके उसको tracking details जो है उसमें जाके check किया तो मैंने देखा उसमें लिखा हुआ था जो डिजन लिखा हुआ तो उसमें था कि जो customer था वो accept नहीं किया उसमें customer refuse to accept ऐसे करके लिखा हुआ आता है express bees और ecom express यह दोनों ही ज्यादातर सारे जो drop shipping companies है वो यूज करते हैं तो दोनों में यही चीज लिखा हुआ था तो मैंने तब भी एक बार confirm करने के लिए मैंने क्या क्स्टमर को फोन लगाया तो जब फोन लगाया मैंने तब मुझे पता चला मतलब customer को मैंने पूछा कि आ तो मैंने सोचा कि ऐसा कैसे हो सकता है तो मैंने बोला कि इस तारीक को आपके पास delivery होने वाला था जो उसमें दिखा रहा था तो उसके बाद मुझे पता चला कि उनके पास unknown number से call आया था ओवियसली जो delivery person होगा उसका नमबर unknown ही होगा तो उन्होंने पीक भी नहीं किया फो कुछ केस में हम लोग complain raise कर सकते मतलब ऐसे जैसे मैंने customer को phone किया phone करके दुबारा उसको और एक बार delivery के लिए दे सकते तो बताओंगा किसके साथ मुझे यह problem है जिसमें यह चीज़ नहीं कर पाया मैं तो ऐसे ही मैंने दूसरे customer को phone किया तो उनका ऐसा था कि वो किसी दूस उसमें portal पे order के time पे वो तो घर का address था और वो रहते है normally अलग जगह पे तो delivery agent को लगा होगा कि यह तो order लेने नहीं वाले तो इसको भी सेम जगह पे डाल दो refuse to accept सेम चीज़ हुआ और एक किसी और के साथ भी मतलब तीन लोगों के साथ यह चीज़ हुआ और तीनों जो customer उनको चाहिए product उनको चाहिए लेकिन किसी कारण से वो accept नहीं कर पा रहे एक मतलब उनको Sunday को चाहिए दूसरा क्या है वो pick up भी नहीं किया call और तिसरा जो है तिसरा जगे से प्लेस हुआ था एक था मिशो से एक ग्लो रूट से और एक था शोब 101 से तो तीनों का जो service quality हो मुझे पता चल गया तो क्या हुआ सबसे पहले मैंने मिशो का देखा तो मिशो में जैसे पहला order refuse to accept था लेकिन customer ने तो refuse नहीं किया था उस order को तो मैंने किया कि मिश चोके orders तो तीन में पहला वाला तो refuse हो गया अभी दो बार order करेंगे तो हो सकता है कि यह deliver हो जाए लेकिन जो ग्लो रूड वाला है पहला order जैसे ही deliver नहीं हुआ इन लोगों नहीं क्या किया उसको close कर दिया और मेरे पास एक notification डाल दी कि दुबारा मैं उसको अपिल करू delivery कर है उसके बाद अभी क्या करेंगे ग्लो रूड वाले 48 hours के बाद उसको verify करेंगे और उसके बाद फिर से process करेंगे तो हो सकता है इसमें और चार दिन लग जाए तो यह चीज मुझे अच्छा नहीं लगा ग्लो रूड का पहली और मुझे लगता यह चीज यह लिए भी तो शौप 101 में क्या है पहली बार जब accept नहीं किया उनको लगा कि customer accept नहीं करेंगे दुबार मेरे पास notification आया तो notification को मुझे accept करना पड़ता है ग्लो रूट में भी और यह शौप 101 में भी लेकिन उसमें नहीं करना पड़ता वीशो में वो लोग तीन बार कड़ी देते तो शौप 101 में फिर से मैं notification accept कि हार दुबारा जाईए delivery करने के लिए मतलब उस टैम मैंने phone नहीं किया तो notification आया था मैंने accept कर दिया तो दुबारा गये हुआ नहीं तो इन लोग किया दो बार के बाद ही इसको close कर दिया अभी दिखा रहा है order failed और जो item है वो बापस आ जा रहा है मतलब return हो किया लेकिन मुझे बता है कि यह जो item है यह तो वो ल तो सबसे ज़्यादा जो फायदा है उसमें में है कि वो लोग तीन बार लेकर यह वेरी करते हैं इतीन रिफूस करिवे दिया है तो तीन लोग करते तीन दिन और और एक चीज़ जो है आगार यह चीज़ हम लोग Ses घलेड़ करते तो उसमें हमें तो बहुत ज्यादा क्योंकि मिशो का आइटम है मेंने जो आइटम चूज किया है उसका कौस्ट मुझे उतना ज्यादा नहीं परा जितना आइटम का कौस्ट है उससे मान लिजिए करीब 50-60 रुपेज ज्यादा मुझे पेय करना पर रहा है मिशो के तुरू और जीनिल उसका जो प्राइस है दू किसी वेबसाइट का प्रॉब्लम यह यह ज्यादा तर प्रॉब्लम जो लोग जो एड्रेस देते हैं उसका और दुसरा चीज यह जो कुरियर वाले हैं को लोग जो लोग जो कॉल करते है उसमें कुछ को होता है हमें यह स्पैम लिखा आता है फ्लिपकट का हमारी यहाँ पर स्पैम लिखा आता है इन यह लोग कैसे जाने के बाद कॉल करते करें रहे कि मीशों तींबार 誤ो सकता है ले लेकिन बाकी दोनों में जो चीज है वो मुझे सही नहीं लगा ग्लो रोट और शॉप 101 में तो वैसे भी मैं आप लोग को रेकोमेंड यही करता हो कि सबसे पहले मिशों में ढूंडी है जो चीज है और मिशों में सारा चीज एक्टीव है तो एक्टीव में जो काम हो रहा और प्रोड़क्ट का रेटिंग में तो देखना कि मिशों में हमेशा ज्यादा रेटिंग मिलता है मतलब क्या ज्यादा लोग पर्चेस कर रहे हो वहां से तो इसी कारण से मैं ज्यादा रेकोमेंड तो मिशों करता हो अप लोग को और आगर आप भी मिशों के साथ करना चा तो इसी कारण से मैं आप लोग अचार शेर कर रहा हूं और एक चीज में आपको बताना चाहता हूं मतलब पूछना चाहता हूं आप लोगों से जैसे मैं तो न्यूँ हो इस चीज में ड्रॉप शिपिंग में लेकिन दूसरा बहुत सारे चीज है जिसमें मेरा इंट्रेस्ट है और मैं काम कर रहा हूं बहुत दिनों से तो एक पॉइंट है अगर आप लोग किसी कोई इंट्रेस्टेड हो तो जरूर बताना कमेंट में कि यह जो यूट्यूब में वीडियो बनाता हूं मैं बनाता हूं ऐसे वीडियो बनाना में आप लोग इंट्रेस्ट हो या नहीं वो ज़रूर बताना कमेंट में तो यही ता बस इज वीडियों में आशागर तो वीडियो आपको अच्छा लगाओगा इन्फोर्मेटिव लगाओगा अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करने इस वीडियो को बने रहने इस देनल के साथ thank you for watching and stay connected